होली आने वाली है और होली पे क्या स्पेशल बनाएँ अगर आप ये सोच रहे हैं तो ये रेसिपी आपके लिए है। आज मैं आपके लिए Jharkhand का फेमस dhuska ki recipe लाई हूँ और साथ ही मैं एक ऐसी ख़ास चटनी लाई हूँ जिसे बनाने के बाद आप इस रेसिपी के दीवाने हो जाएँगे दोस्तों। बिल्कुल हटके ये रेसिपी है, बहुत ही सिंपल तरीके से बन जाएगी। तो फिर देर ना करते हुए चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने एक कप चावल लिए हैं, आधे कप चने की दाल ली है और एक चौथाई कप उड़द की दाल ली है। आप कोई भी चावल इस रेसिपी में इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सबको अच्छी तरह से दो से तीन बार वॉश कर लेंगे और पूरी रात पानी में भीगने के लिए रख देंगे। तो मैंने यहाँ पर पूरी रात रख दिया था, छः से सात घंटे आपको इसे मिनिमम रखना ही है। उसके बाद आप देखिए हमारे जो दाल चावल हैं वो बढ़िया से भीगे जा चुके हैं। तो हम इन्हें एक दो बार साफ़ पानी से धो लेते हैं और इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। अब एक मिक्सर जार में ये मिश्रण जो दाल चावल का है इसे डाल देते हैं। साथ ही इसके साथ हम यहाँ पर एक हरी मिर्च भी डाल देंगे ताकि वो भी इसके साथ बढ़िया से पिस जाए और ये सब चीज़ें अच्छी तरह से पिस जाए, इसलिए मैं यहाँ पर चार से पाँच बड़े चम्मच पानी का भी डालूँगी। दोस्तों ये दाल चावल पूरी रात भीगे हुए हैं, पर फिर भी हमें जो मिश्रण चाहिए ना वो बहुत स्मूथ होना चाहिए। जब आप इसे पीस लेंगे ना तो हाथों से भी एक बार बढ़िया से चेक कीजिएगा, दाने दाने जैसा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल स्मूथ पेस्ट जैसा हमें ये मिश्रण चाहिए। उसके बाद हम इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, हींग डालेंगे एक तिहाई छोटा चम्मच, जीरा डाल दिया है साबुत मैंने यहाँ पर, हल्दी पाउडर डालेंगे, एक टीस्पून अदरक और लहसुन की पेस्ट मैंने यहाँ पर इस्तेमाल की है और साथ ही एक टीस्पून हमने इसमें डाला है लाल मिर्च का पाउडर। बहुत ही बेसिक से मसाले हैं जो हमारे घरों में हमेशा होते हैं। इन सबको बहुत अच्छी तरह से इसके साथ हम मिक्स कर लेंगे, जो कि बहुत अच्छा फ्लेवर देंगे। तो यहाँ पर मैं बढ़िया से इसे मिक्स कर लेती हूँ। मिक्स करने के साथ ही दोस्तों दो मिनट तक इसे अच्छी तरह से फेंट लीजिएगा। उससे क्या होता है, ये जो मिश्रण है ना ये बहुत ज़्यादा लाइट और फ्लफ़ी हो जाता है। तो मिक्स भी करते रहिए और फेंट लीजिए। तो दो से तीन मिनट के बाद मैं आपको इसका रिज़ल्ट दिखाती हूँ। साथ ही एक और चीज़ बताऊँगी, जब आप इसे मिक्सी में पीस रहे होंगे ना तो आप दो तीन मिनट इसे एक्स्ट्रा पीसिएगा, उससे ये स्मूथ भी अच्छे होंगे और इसमें बहुत अच्छे से फ्लफीनेस आ जाएगा, जो कि हमें बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। अब आप देखिए नाश्ता मैंने बढ़िया से मिक्स कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर ऐड किया है थोड़ा सा इसमें और पानी, क्योंकि ये जो मिश्रण है ये काफ़ी गाढ़ा है। मैंने थोड़ा सा मिश्रण साइड में निकाल लिया क्योंकि बोल में मिश्रण फिर ज़्यादा हो जाता। तो मैंने यहाँ पर एक कप के करीब और पानी डालकर इसे बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। और अब जो ये मिश्रण है, ये घोल है, ये रनिंग कंसिस्टेंसी में है, यानी कि ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा है ना बहुत ज़्यादा पतला है, एक अच्छी रनिंग कंसिस्टेंसी है जैसे आप अभी यहाँ पर देख सकते हैं। तो अब हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए ढककर आराम करने देते हैं। तब तक आज की जो स्पेशल चटनी है मैं वो आपके साथ शेयर करती हूँ। तो मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया है, उसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल।
जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा, हम इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच मूंगफली और चलाते हुए मूंगफली को अच्छा क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। एक से दो मिनट के अंदर आप देखेंगे जो मूंगफली का रंग है बढ़िया सुनहरा हो जाएगा, अच्छी सी क्रिस्पी हो जाएँगी। तो फिर हम इन्हें बाहर निकाल लेते हैं कढ़ाई से। और अभी इसी कढ़ाई में जो बचा हुआ तेल है उसमें हम डालेंगे सूखी लाल मिर्च। ये जो कम तीखी वाली सूखी लाल मिर्च है ना, ये वो वाली मैंने इस्तेमाल की है और मैंने यहाँ पर तीन सूखी लाल मिर्च डाली है। साथ ही दो बड़े साइज़ के टमाटर और आधा फ्रेश नारियल मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया है। तो जितना टमाटर होगा उतना ही नारियल हमें यहाँ पर इस्तेमाल करना है। इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से आप एक बार मिक्स कर लीजिए। साथ ही टमाटर अच्छी तरह से जल्दी पक जाएँ, हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और कवर कर कर चार से पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। अच्छी तरह से जो हमारे कोकोनट है वो भी सॉफ्ट हो जाएँगे और टमाटर भी अच्छी तरह से मशी मशी हो जाएँगे। तो अब पाँच से छः मिनट के लिए मैंने इसे छोड़ दिया है। दोस्तों, अगर आपके पास ये कम तीखी वाली लाल मिर्च नहीं है, ज़्यादा तीखी वाली है, तो आप एक इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आप देखिए छः से सात मिनट हो चुके हैं, सभी चीज़ें बहुत अच्छी तरह से पक चुकी हैं। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर लेते हैं और इस मिश्रण को अच्छी तरह से ठंडा होने देते हैं। ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। जब आप देखिए कि ये बहुत बढ़िया से ठंडा हो चुका है तो फिर अब हम इसे मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। पर ध्यान रखें बढ़िया से ठंडा होने के बाद। अब हमने जो मूंगफली पहले से फ्राई करके रखी थी, अब वो भी इसमें ऐड करेंगे और एक कप के करीब हम इसमें पानी डालेंगे या फिर ज़रूरत के हिसाब से आप इसमें पानी डाल दीजिए। अच्छे से बढ़िया से स्मूथ आप इसे पीस लीजिए। ये देखिए, पानी आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। जैसी भी चटनी आपको पसंद हो, थोड़ी गाढ़ी पसंद हो तो थोड़ा कम पानी डाल दीजिए, थोड़ी पतली पसंद हो तो थोड़ा ज़्यादा पानी आप डाल सकते हैं। पर ये वाली जो चटनी है ना, बहुत अल्टीमेट लगती है इस नाश्ते के साथ। अब इस चटनी के ऊपर लगाएँगे एक प्यारा सा तड़का। तो तीन बड़े चम्मच तेल में मैंने राई के दाने डाल दिए और उन्हें चटकने का वेट किया है। जैसे ही राई के दाने चटक जाएँगे, ये तड़का हम इसके ऊपर डाल देंगे। अगर आपके पास करी लीव्स हैं तो आप उनका भी इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पे, और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो ये वाली जो चटनी है ना, साउथ इंडियन नाश्तों के साथ तो बहुत अच्छी जाएगी, पर आज की जो हमारी ये dhuska की रेसिपी है ना, उसके साथ तो एकदम बेस्ट जाने वाली है। तो चटनी हमारी रेडी है, हमारे मिश्रण ने भी आराम कर लिया था। तो अब कढ़ाई में तेल गर्म हो चुका था। दोस्तों तेल अब यहाँ पे जो है सबसे इम्पोर्टेंट बात का आपको ध्यान देना है, तेल बहुत ज़्यादा गर्म बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, नॉर्मल हल्का गर्म होना चाहिए जब आप पहली बैच को फ्राई करेंगे। आप देखिए कलछी भरकर मिश्रण मैं सेंटर में डाल रही हूँ, फिर चम्मच की हेल्प से उसके ऊपर वाले साइड पर तेल फैला रही हूँ और एक ही मिनट में आप देखेंगे हमारा जो ये dhuska है ऊपर आकर तैरने लगेगा। अब ये जो लॉजिक है मैं आपको बताती हूँ, चम्मच से तेल ऊपर डालने से क्या होता है, ये बढ़िया से फूल जाते हैं।
जब आप कढ़ाई में इसे डाल दें, उस स्टेज पर गैस का फ्लेम लो होना चाहिए और जैसे ही ये ऊपर तैर कर आ जाए ना, तब आप गैस का फ्लेम मीडियम कर दीजिएगा। ये इस रेसिपी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो आपको ध्यान रखनी है। तो मीडियम फ्लेम पर आप इसे अलटते पलटते हुए बढ़िया क्रिस्पी होने तक पकाइए। एक से दो मिनट के अंदर आप देख सकते हैं कितने बढ़िया से ये फूल चुके हैं और बहुत ही अंदर जालीदार सा रिजल्ट होता है। मैं लास्ट में आपको दिखाऊंगी। तो ये जो हमारी पहली बैच है, हमने इसे फ्राई कर लिया है। दोस्तों, जब हम अपनी पहली बैच को फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर, तो तेल हमारा गर्म होता है। तो इसे निकालने के बाद आप गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो कर लीजिए एक मिनट के लिए और उसके बाद आप दूसरी बैच को फ्राई कीजिए। तो ये सबसे ज़रूरी चीज़ है। इससे क्या होगा, आपका सभी नाश्ता बिल्कुल एक जैसा ही बनेगा और एकदम परफेक्ट फूला हुआ बनेगा। तो जब आप मिश्रण को तेल में डालें तो गैस का फ्लेम बिल्कुल लो हो। जब देखें कि dhuska तैरकर ऊपर आ चुका है, आपने उसके सरफेस ऊपर वाले हिस्से पर तेल डाल दिया है, वो फूलने लग गया है, तब आप गैस का फ्लेम मीडियम कर लें और मीडियम फ्लेम पर ही दो से तीन मिनट तक उसे अलटते पलटते हुए बढ़िया क्रिस्पी होने तक पका लें। आप देखिए कितना प्यारा सुनहरा सा रंग आ गया है। अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं और ये गर्मा गर्म सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। होली की सुबह आप इस नाश्ते को ज़रूर बनाइए, ये बहुत ही अलग यूनिक नाश्ता है दोस्तों। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Jharkhand में ये रेसिपी बड़ी प्रसिद्ध है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा।